इस video में हम कक्षा 10 का prashnavali 7.3 का प्रश्न नंबर 2 को हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस video को। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, प्रश्न नंबर 2 में हमसे क्या कहा गया है, निम्नलिखित में से प्रत्येक में k का मान ज्ञात कीजिए ताकि तीनों बिंदु संरेखी हो। तो देखिए इस प्रश्न में हमें कुल दो भाग दिए गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम पहले भाग को हल कर लेते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, पहले भाग में हमें ये तीन बिंदु दिए गए हैं। अब इसमें हमें इस k का मान ज्ञात करना है। तो देखिए हमें इस k का ऐसा मान ज्ञात करना है ताकि ये तीनों बिंदु संरेखी हो। अब संरेखी का मतलब क्या है कि ये तीनों बिंदु एक ही रेखा पर हों। जैसे मान लीजिए कि इस रेखा पर तीनों बिंदु स्थित होंगे, एक यहाँ पर हो सकता है, एक यहाँ और एक यहाँ पर, यानी इस रेखा पर कहीं पे भी ये तीनों बिंदु स्थित हो सकते हैं। तो संरेखी का मतलब यही है कि ये तीनों बिंदु हमारे एक ही रेखा पर स्थित होंगे। अब ध्यान दीजिए कि जो हमारे ये तीनों बिंदु हैं, इन तीनों बिंदुओं से बनने वाला जो त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल हमारा जीरो होगा, क्योंकि देखिए तीनों बिंदुओं से जो त्रिभुज बन रहा है वो कोई जगह तो घेर ही नहीं रहा है। जैसे मान लीजिए ये हमारा एक त्रिभुज है, तो इसके तीनों बिंदु ये, ये और ये हैं, तो इनसे बनने वाला जो ये त्रिभुज है ये देखिए यहाँ पर जगह घेर रहा है, तो इसका कुछ ना कुछ क्षेत्रफल जरूर होगा। लेकिन इन तीनों बिंदुओं से जो त्रिभुज बन रहा है वो तो कोई जगह घेर ही नहीं रहा है, यानी कि ये बिल्कुल एक लाइन है, यानी रेखा है, तो इसीलिए इसका क्षेत्रफल भी जीरो होगा। ये बात आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले कि यदि तीनों बिंदु संरेखी हैं तो बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो होगा। तो इस तरह से हमने लिख दिया, यदि तीनों बिंदु संरेखी हैं तो बनने वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो होगा। अब देखिए यहाँ पर अब हम त्रिभुज का क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है वो लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर हम लिख लेते हैं त्रिभुज के क्षेत्रफल का क्या सूत्र होता है, ये होता है हमारा एक बटे में दो, फिर इसके बाद ब्रैकेट, फिर यहाँ पर आता है हमारा एक्स वन ब्रैकेट में y two minus y three plus में एक्स टू ब्रैकेट में y three minus y one, फिर एक्स थ्री ब्रैकेट में y one minus y two. ठीक है, अब इसमें हम सबका मान रख देंगे। तो देखिए सबसे पहले हमारा एक बट्टे दो है, फिर इसके बाद एक्स वन है, तो देखिए ये हमारा होता है एक्स वन वाई वन, ये होता है एक्स टू वाई टू और ये एक्स थ्री वाई थ्री। तो यहाँ पर हमारा एक्स वन कितना है सात, तो इसकी जगह पर सात लिखेंगे, फिर ब्रैकेट में वाई टू, वाई टू देखिए एक है तो ये एक आ गया, फिर ये माइनस यहाँ पर आ जाएगा, फिर वाई थ्री कितना है के, तो ये हमने लिख दिया, प्लस में एक्स टू, एक्स टू कितना है पाँच, तो ये लिखा, फिर वाई थ्री, वाई थ्री देखिए कितना है हमारा के, तो ये आ गया, माइनस है तो माइनस, फिर वाई वन देखिए कितना है माइनस दो, तो ये हमने माइनस दो लिख दिया, प्लस में x three, x three कितना है तीन, तो ये लिखा, फिर y one कितना है माइनस दो, ये माइनस यहाँ आ गया, y to कितना है ये देखिए एक, तो ये हमने लिखा। तो इस तरह से यहाँ तक हो गया। अब देखिए इसके बराबर में हमारा जीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल हमारा कितना है यहाँ पर जीरो है, इसीलिए इस त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर में हम जीरो लिखेंगे, है ना। तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर एक बटे दो, इसको अब हम सॉल्व करेंगे। सात का एक से गुणा होता है तो सात ही आएगा, फिर सात का माइनस के से गुणा करेंगे तो माइनस का सात के ही आएगा। इसी तरह से पाँच का के से गुणा करेंगे तो पाँच के, अब ये माइनस माइनस प्लस हो गया यानी प्लस का दो हो गया, तो पाँच का दो से गुणा करेंगे तो दस आएगा। फिर इसके बाद ये देखिए माइनस दो माइनस एक, माइनस माइनस प्लस होता है तो ये हो जाएगा माइनस दो और माइनस एक, माइनस का तीन हो जाएगा, तो माइनस तीन का तीन से गुणा करेंगे तो माइनस नौ आएगा, बराबर में क्या है जीरो। अब देखिए ये एक बट्टे दो, फिर इसके बाद सात प्लस में दस, सत्रह हो गया, सत्रह माइनस नौ कितना बचेगा आठ। अब ये माइनस सात के प्लस का पाँच के, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, तो सात के में से पाँच के घटाएंगे तो दो के बचेगा और ये माइनस का चिन्ह आ जाएगा, बराबर में जीरो। अब ये हमारे कटेंगे दो एकम दो और ये दो चौके आठ, ये वाला भी कटेगा क्योंकि ये ऊपर हमारे दोनों अलग अलग पद हैं, तो दो के पहाड़े से ये चार बार में कटा, ये कटेगा एक बार में, तो क्या बच रहा है इधर एक का चार से गुणा करेंगे तो चार ही आएगा और यहाँ पर माइनस एक के है तो माइनस एक के को हम माइनस के ही लिख सकते हैं क्योंकि ये हमारा एक के ही माना जाएगा, बराबर में क्या है जीरो। अब देखिए ये हमारा माइनस के को इधर ही छोड़ेंगे, बराबर में ये चार जो है ये प्लस में है, इधर जाके माइनस में चार हो जाएगा, तो माइनस से माइनस कटेगा तो के का मान हमारा चार आ जाएगा, यानी कि यही हमारा आंसर है। तो इस तरह से हमारा पहले भाग का सोल्यूशन कंप्लीट हो गया। अब इसी तरह से हम दूसरे भाग को करेंगे, तो चलिए अब हम दूसरे भाग को करते हैं। तो देखिए डियर स्टूडेंट्स, दूसरे भाग में हमें ये तीन बिंदु दिए गए हैं, तो इसको भी हम वैसे ही सॉल्व करेंगे जैसा हमने पहले भाग को किया था। तो ये हमारा त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र है, इसमें हम सबका मान रखेंगे। तो सबसे पहले एक बटे दो, अब देखिए एक्स वन, तो ये हमारा एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू और वाई टू और ये एक्स थ्री वाई थ्री। तो देखिए एक्स वन कितना है आठ, तो ये हमने आठ लिखा, फिर वाई टू, वाई टू हमारा है माइनस का चार, फिर ये वाला माइनस यहाँ आ गया और वाई थ्री कितना है ये देखिए माइनस का पाँच, तो ये हो गया प्लस में एक्स टू, तो एक्स टू देखिए के है तो ये हमने के लिखा, फिर वाई थ्री, वाई थ्री माइनस का पाँच, फिर ये माइनस यहाँ आ गया और वाई वन देखिए एक, तो ये आ गया प्लस में एक्स थ्री, तो एक्स थ्री हमारा दो है तो ये हमने लिखा और वाई वन है एक, फिर ये माइनस यहाँ आ गया और वाई टू ये देखिए माइनस का चार। तो ये हमने सबका मान रखा। अब इसके बराबर में जीरो होगा, क्योंकि जैसा कि हमने पहले भाग में किया था वैसे ही हम इसमें भी करेंगे। तो ये आ जाएगा एक बट्टे दो, फिर यहाँ ये आठ है तो आठ लिखा। अब देखिए ये माइनस माइनस प्लस हो गया, यानी प्लस का पाँच हो गया ये, और ये माइनस का चार है, तो प्लस का पाँच और माइनस के चार को सॉल्व करेंगे तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यानी कि घटाएंगे तो एक बचेगा, क्योंकि देखिए माइनस का चार और ये माइनस माइनस प्लस पाँच, तो ये हो जाएगा हमारा सॉल्व करने पर एक, तो ये हमने एक लिखा। अब इसके बाद ये हमारा प्लस में के, यहाँ पर देखिए माइनस पाँच माइनस एक, सॉल्व करने पर माइनस का छः आएगा। फिर ये हमारा प्लस में, ये देखिए सबसे पहले ये दो है तो दो लिखा, अब ये माइनस माइनस प्लस यानी एक प्लस चार पाँच हो गया, तो ये हो गया बराबर में जीरो। अब यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये आठ का एक से गुणा आठ हो गया, फिर के का माइनस छः से गुणा करेंगे तो माइनस का छः के हो जाएगा, और दो का पाँच से गुणा करेंगे तो दस हो जाएगा, बराबर में जीरो। तो यहाँ से देखिए ये हमारा एक बटे दो, अब ये आठ प्लस दस अठारह हो गया, माइनस में छः के बराबर जीरो। तो अब ये हमारा दो एकम दो, दो नौ अठारह कट जाएगा और ये दो के पहाड़े से तीन बार में कट जाएगा। तो क्या बच रहा है हमारे पास, एक का नौ से गुणा करेंगे तो नौ बचेगा और ये माइनस में तीन के बराबर जीरो। अब यहाँ से इस माइनस तीन के को यहीं छोड़ेंगे, नौ को इधर ले जाएंगे तो माइनस का नौ हो जाएगा। अब ये माइनस से माइनस कट जाएगा तो तीन के बराबर नौ बच रहा है। तो यहाँ से के का मान निकालेंगे तो ये तीन इधर जाके भाग हो जाएगा, तो तीन एकम तीन, तीन तिया नौ कट गया, तो के का मान हमारा तीन आ गया। ठीक है, तो यही हमारा आंसर है। तो इस तरह से प्रश्न नंबर दो का सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल वाले पे क्लिक कर लेना, ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, धन्यवाद।